वेल्कम टे इंफ्रीडी एजुकेशन और बच्चो आज हम डिस्कस करेंगे स्यमेट्रिक और स्क्यू स्यमेट्रिक मेट्रिक्स तो देखों मैंसे समझते हैं कि स्यमेट्रिक मेट्रिक्स और स्क्यू स्यमेट्रिक मेट्रिक्स होती क्या है तो symmetric matrix आप उसको बोलते हो क्या बच्चो अगर symmetric matrix जो आपकी होती है वो इस condition को satisfy करेगी तो कहते कर आप A का transpose निकालो और वो A के equally आजाए क्या बच्चो अगर आप A का transpose निकालो और वो A के equal आजाए तो आप उस matrix को बोलते हो symmetric matrix example देखना एक एक को consider कर लेते हैं ऐसा कुछ symmetric आपकी consider कर लेते हैं 1-1 5 और यह अपने पास minus 1 2, 1 और अपने पास 5, 1, 3 तो देखना हम इंपर इसका transpose निकालते हैं 5, 1, 3 हमें क्या निकालना है इसका transpose तो बच्चे इसका transpose क्या आएगा मेरी help करना थोड़ी देखो first column को क्या बना दे हैं first row 1-1 और 5 देन यह क्या हैगा minus 1, 2 and 1, देन यह third column को क्या बना हो गया third row, 5, 1 and 3, check करो कि यह matrix A है क्या तो आपकर देखो A transpose निकाला और वो किसके equal आया A के equal तो हम बोलेंगे A कैसी matrix अपनी symmetric matrix है अचा इसके कुछ बाते note करते हैं अपन देखो, यह क्या होता है आपका A11 यह क्या होता है बच्चो आपका A11 यह मैं इसकी बात करूँ यह क्या होता है आपका A21 इसकी position क्या होती है देखो यह क्या है आपका second row है और first column है अच्छा एक बाद इसकी बताना क्या होगी मैं तो position इसकी क्या होगी देखो A12 यह वाली बाद समझाई इसकी position बताओ देखो यह कितना होगा आपका A31 और इस वाले की position A यह क्या हैगा आपका 13 यही आएगा first row third column तो एक बाद note करना आप symmetric matrix के case में क्या बाद बोल रहा हूं है symmetric matrix के case में Aij equal होता है Aji के चेक करो A13 पर जो value थी वो equal है A3 बन के A12 पर जो value हो किसके equal है A21 तो हम बोलते को यह matrix कब symmetric होगी जब for all values of Aij किसके equal हो A of Ji और हम बोलते फिर वो इस condition को क्या करेगी satisfy that transpose of matrix A will be equal to the matrix A itself यह वाली बाद समझे हैं सब बच्चे को symmetric matrix की अब skew symmetric matrix देखे क्या बच्चे जब दी से तो देखो skew symmetric matrix क्या होती है अपनी skew symmetric को भी समझ लेते हैं अगर आपका skew symmetric में क्या होता है zero minus one और last column अपने पास minus one one zero एक बार इसका क्या निकालते हैं transpose निकाले तो देखो A transpose क्या है बच्चों help करना मेरी फर्स्ट column को किसमें convert कर दे फर्स्ट रो में तो जो गया zero minus one one इसका बताओ क्या होगा one zero minus one और third minus one one zero ए मेट्रिक्स A है क्या check करो देखो अब हमें क्या बताना A transpose equals to minus of A आप A को minus से multiply करो A को क्या करो आप minus से multiply करो तो minus of A क्या आएगा बताओ आपका zero minus one one ये कितना हैगा आपका one zero minus one ये कितना जाएगा minus one one zero check करो क्या A transpose इसी के equal है क्या देखो इननों को match कराओ अरे वाँ ये दोनों क्या हैं आपके same तो हम बोरें के matrix कैसी आपकी skew symmetric में एक बात note करना जिसमें leading diagonal होता है matrix का क्या है आपका leading diagonal इस पर जो इतने भी elements होते हैं अमकी value क्या होती है zero बच्चे value इस पर zero होती है तो हम बोरते हैं skew symmetric matrix कब बनागी कोई matrix जब आपके leading diagonal क्या हो zero आपका zero हो और देखो aij किसके equal हो minus of aji check तो रहें इसको ऐसा है क्या आपके इसको पकड़ लेतें देखो इसकी position क्या होगी a of two one आप इसका a12 check करना है देखो a12 निकालतें क्या होगा यह क्या होगा a12 तो मैं बात बहुत सकता हूँ क्या a12 is minus of a two one देखो satisfy कर रहा है न a12 is a12 is minus of a two one यह वाली बात सब उच्चे को समझा रही है तो skew symmetric matrix में क्या condition होती है कि आपका a transpose किसके equal आएगा minus of a और कोई matrix इस condition को कब satisfy करती है पहली कंडिशन क्या है उसके लिए आपके leading diagnosis को जितने प्रिया इलिवेंट अवो क्या होने चाहिए जीरो और second condition क्या है आपकी a of ij इसके equal में चाहिए minus of a ji तो यह symmetric और skew symmetric matrix बच्चों आपको clear होई थोड़ी अब इसके properties देखते है देखो symmetric और skew symmetric matrices की यह आपके use करेंगे हम questions में तो आप पहली property ऐसे कहती है पहली property क्या कहती है कि a minus a transpose a minus a transpose a plus a transpose is a symmetric matrix a plus a transpose is a symmetric matrix इसको check करते हैं जैको मैं assume कर लेता हूं matrix b is equal to a plus a transpose कोई matrix symmetric कब होती है मैं अगर यह condition बोलू की b क्या है मेरी symmetric matrix तो मैं यह बात बोलू हूं क्या की b का transpose किसके equal आना चाहिए b के equal आना चाहिए अगर मैं आप से बात बोलू b is a symmetric matrix which is equals to a plus a transpose of a तो b transpose किसके equal आना चाहिए बच्चो b के equal आना चाहिए उसका transpose दिकालते हैं देखो b transpose क्या होगा आपका बताओ मेरे को a plus a transpose के whole transpose यह ही आएगा अच्छा matrices आपकी addition होता है तो transpose क्या होता है सीधा open हो जाता है तो b transpose किसके equal होगा a transpose plus a transpose का transpose a transpose का transpose क्या होता है a ही होता है क्या तो देखो क्या आ गया यह A transpose plus A इसको मैं ऐसे देख लूँ गया B transpose को A plus A का transpose क्योंकि matrix addition क्या होता है आपका commutating होता है तो हम ऐसे आगे पीछ इनको लिख सकते हैं तो देखो तो क्या B transpose B के equal आ गया इसकी value that check करो क्या यह B था क्या अपना देखो तो यह बात बोलते हैं कि कोई matrix A plus A transpose है तो क्या होती है वो symmetric होती है ऐसी हमने पास एक और property है इसकी कि यह जो matrix होती है अपनी कौन सी अगर मैं B को matrix assume करूँ A minus A transpose क्या assume करूँ बच्चो बच्चो A minus A transpose यह कैसी होती है आपकी skew symmetric क्या होती है बच्चो यह skew symmetric चेक करते हैं देखो इसको भी तो क्या लगे हम B का transpose तो B का transpose क्या आएगा A minus A transpose का whole transpose यह आएगी बात तो B का transpose देखो क्या आएगा आपका A transpose minus A transpose का transpose मुझे एक बताना A transpose का transpose क्या होता है A यहाँ पर minus common law यह क्या जाएगा A minus A का transpose क्या देखो यह B है क्या तो हम बोलेंगे B transpose किसके equal है आपका minus of B it means matrix B is a skew symmetric matrix तो यह वाली बात समझा है बच्चो कि आपकी A plus A transpose क्या होता है symmetric matrix और A minus A transpose कैसी होती आपकी skew symmetric matrix फिर हम यह बात बोलते हैं कोई भी matrix लेलो A कोई भी matrix क्या लेलो A उनको हम लिख सकते हैं ऐसे half of A plus A transpose plus half of A minus A transpose किसी भी matrix को आप symmetric matrix और skew symmetric matrix की form में लिख सकते हो कैसे A को लिखो आप half यह कैसी matrix होगी आपकी symmetric यह कैसी matrix होगी बच्चो symmetric matrix होगी ना और देखो यह कैसी matrix होगी आपकी skew symmetric यह कैसी होगी आपकी skew symmetric तो हम मारे पास question आएंगे आगे आपसे बोलेगा कि matrix गिवन होगी बोलेगा आप इसको एसे लिखो symmetric और skew symmetric की form में तो यह दोनों properties समझाएंगे संबंच को यह बास समझाएंगे कि आप किसी भी matrix को कैसे लिख सकते हो as a sum of symmetric and skew symmetric matrix तो बच्चों अभी के लिए इतना ही करेंगे आगे बादी वीडियो में आप exercise की तरफ चलेंगे आएंची 83.3 तब तक आप वीडियो को शियर करें लाइक करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें